आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि फार्मेसी प्रैक्टिस में क्या काम किया जाता है और अगर कोई अस्टेट केंदर सरकार के PCI का 2015 में बनाया हुआ फार्मेसी प्रैक्टिस रेगूलेशन लागू करता है तो फार्मासिस्ट को कौन कौन सा फायदा होगा इसलिए वीडियो को अंतर जरूर देखे क्योंकि यह वीडियो आपके लिए बहुत जादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि अब धीरे-धीरे सभी राज्यों में फार्मेसी प्रैक्टिस रेगूलेशन 2015 लागू किया जाएगा और क्योंकि अब डिप्लोमा इन फार्मेसी में एक्जिट एक्जाम आ गया है तो एक्जिट एक्जाम से बहुत ही अच्छी क्वालिटी के फार्मसिस्ट हमारे मेडिकल फिल्ड में आएंगे और इसलिए फार्मेसी प्रैक्टिस 2015 को लागू किया जा रहा है जिसकी सुरुवार बिहार से हो गई है इसलिए अब सभी राज्यों में फार्मेसी प्रैक्टिस 2015 लागू किया जाएगा आप सभी इस वीडियो को देखे कि फार्मेसी प्रैक्टिस में एक फार्मसिस्ट को क्या-क्या काम करने पड़ते है यहाँ पर पॉइंट नंबर वन में यह बताया गया है कि जो फार्मेसिस्ट है उनका रूल एक्सपेंड हो चुका है फार्मेसी प्रैक्टिस को अप्लाई करने से यानि फार्मेसी प्रैक्टिस 2015 जब से अप्लाई हुआ उनका रूल बढ़ गया है अब वो सिफ दवाई नहीं दे सकते बलकि पेसंट की केर भी कर सकते है यानि पेसंट की देखभाल करेंगे इसके साथ जो नॉर्मल मेडिकेशन है यानि कि जो दवाईयां वो दे सकते हैं काउंटर से वो आप दे सकते हैं तो therapy में जो start होती है, यानि कि therapy management में जो जो दवाईया over the counter है, essential है और symptom के आधार पर है, आप मरीज को दे सकते हैं। दूसरा point दवाईयों की safety से जुड़ा हुआ है, इसमें जो pharmacist pharmacy practice के अंदर में काम करते हैं, उनको नई technology और नई process के जरिये दवाईयों की सावधानी पूर्वक और उसकी safety को ध्यान से समझना पड़ता है और उसे implement करना पड़ता है। तीसरे point में ये बताया गया है कि समय के साथ साथ जिस तरह से medical के अने field में development हुआ है, उसी तरह से pharmacist में दवाईयों का जो dispense है, वो भी modern तरीके से होगा और यहाँ पर दवाईयों को dispense, automated dispensing system के दवारा होगा, जिसमें हो सकता है कि कि किसी robot के मदद से या किसी artificial intelligence की मदद स दवाईयों को dispense आपके दवारा करवाया जाएगा hospital में, चौते point में ये समझाया गया है कि इन सभी pharmacy practice 2015 में जो जो नई चीजे implement हुई है, उसके लिए pharmacist को training दी जाएगी और एक अच्छा patient support program pharmacist को समझाया जाएगा ताकि वो नए तरीके से मरीजों की देख़ाल कर सके, प pharmacist अपने workplace में अपने जो भी साथी है या जो भी आपके साथ colleague है, उनके साथ आपको किस तरह से work करना है और उनकी मदद किस तरह से लेनी है, मरीज को अच्छा medication therapy देने में और patient को अधिक साथिक outcome मिल सके, medical facility का, इसके लिए आपको आपके दोस्तों के साथ, अपने साथ काम करने वारे लोगों के साथ और जो other medical staff है, उनके साथ किस तरह से आपको रहना है, इसकी भी training दी जाएगी, छटे point में ये समझाए गया है कि chronic disease जैसे कि diabetes हो गई या और भी ऐसी chronic disease जिसमें दवाईयों का सेवन मरीज को लंबे समय तक करना पड़ता है, उसके लिए आपको उ समझाया जा रहा है कि किस तरह से आपको communication develop करना है, communication most powerful tool है आपके लिए जिससे मरीज को आप satisfied करेंगे, अगर आपके से corporate नहीं कर रहा है, तो आपको अपने communication के अबल पे ही मरीज को समझाना होगा, और साथी साथ आपके साथ जो भी other medical health care worker है, उनके लिए भी आपकी communication पूलाइट होना चाहिए, तो ये सारे training pharmacy practice regulation 2015 में आती है, आठवे number point में ये समझाया गया है कि फार्मसिस्ट को अपने knowledge के अधार पर और technology के अधार पर दवाईयों में जो गलतियां होती है, उसको कम से कम करना, इसकी भी training pharmacy practice के अंतरगत आती है, 9 नमबर में समझाया गया है कि किस तरह से पुराने तरीकों को आपको हटा करके नए तरीके अपनाने हैं, यानि कि distribution का नए तरीका अपनाना है, नए models अपनाने हैं, और development के साथ साथ आपको ये दिखना है कि medication में जो speciality है, यानि कि जो दवाईयों में आपको नए नए प् लाई कर सकते हैं, और 10 वे पॉइंट में ये बताया गया है कि pharmacy practice 2015 जो है, ये इस तरह से catarize करता है, जिससे कि मरीश को जो outcome है उसके health care service का वो अधिक सदिक मिल सके, उसको improvement दिख सके, और साथी साथ patient को एक centralized तरीके से treatment मिल सके, जिससे कि वो पहले से ज़्यादा अच्छा कर सके और pharmacist के role को एक अहम मुकाम में लाने के लिए pharmacy practice 2015 को लागो किया गया है, इसके अलावा आपके मन में कोई भी question हो, comment box में पूछी